Okay so hey guys, welcome back to my YouTube channel technicalshailendra. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे irctc e wallet को लेकर। irctc e wallet के पैसे को अपने bank account में ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। यहाँ पे आप लोगों को मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ आप irctc e wallet पैसे को बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते। यदि नहीं कर सकते तो उसे हम कैसे यूज कर सकते हैं। तो सिंपल आपको करना क्या है, प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च बार में सर्च कर लेना है IRCTC rail connect app. तो सिंपल मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। इसके बाद IRCTC rail connect app को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। यदि आपने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखे हैं तो IRCTC rail connect app में अपडेट आ चुका है, तो आप लोगों को एक बार अपडेट भी कर लेना है। इसके बाद ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको यूजर नेम, पासवर्ड, इसके बाद कैप्चर फिल करने के बाद फिर से आपको लॉगिन करना है। तो मैं फटाफट फिल कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर दिया हूँ। तो देख सकते हैं हमारा अकाउंट जो है वेरीफाई हो रहा है। इसके बाद यहाँ पे हमें 4 डिजिट का पिन सेट करना होगा जब हम फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे। तो मैंने यहाँ पे 4 डिजिट का पिन सेट कर लिया हूँ। इसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारा अकाउंट जो है irctc लॉगिन हो चुका है। इसके बाद सिंपल हमें अकाउंट पे क्लिक करना है। अकाउंट पे क्लिक करने के बाद सेकेंड ऑप्शन में आपको देखने को मिल जाता है IRCTC e wallet. Simple इस पर क्लिक करना है। जब भी आप IRCTC e wallet पैसे को अपने bank account में ट्रांसफ़र करना होगा तो सबसे पहले आप लोगों को IRCTC e wallet में पैसे ऐड करना होता है। इसके लिए आपको केवाईसी करना होता है। सिंपल करना क्या होगा, रजिस्ट्रेशन नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें दो मेथड मिल जाता है, नंबर 1 आधार कार्ड और सेकेंड नंबर पे पैन कार्ड। यानी कि दो, यहाँ पे दो तरह से IRCTC e wallet का केवाईसी कर सकते हैं। तो फर्स्ट में हमने आधार कार्ड पे सेलेक्ट कर लिया हूँ। इसके बाद सबसे पहले आधार कार्ड पे जो नाम होगा वो टाइप करना होगा और नीचे हमें आधार कार्ड नंबर डालना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल पे हमें एक ओटीपी आएगा, ओटीपी फिल करना होगा। ओटीपी फिल करने के बाद अपडेट पे क्लिक करना है। जैसे ही अपडेट पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा आधार का हमारा IRCTC e wallet KYC हो जाएगा। इसके बाद हमें फिर से लॉगिन करना होगा। इसके बाद हमें पेमेंट ऐड करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे बिल्कुल आसानी से सौ रुपये से लेकर दस हज़ार तक irctc e wallet में पैसे ऐड कर सकते हैं। जब आप पैसे ऐड कर सकते हैं तो सिंपल होम पेज पे आते हैं। होम इसके बाद यहाँ पे हम ट्रेन टिकट पे क्लिक करके यहाँ से ट्रेन में टिकट बुक करते हैं। लेकिन कई बार होता क्या है, हम जब ट्रेन में हम टिकट बुक करते हैं, बुक करने के बाद कुछ पैसे जो हमारा irctc e wallet में बच जाते हैं या फिर हम उस टिकट से नहीं जाना होता है तो हम ट्रेन को कैंसिल कर लेते हैं और जो हमारा पैसे रिफंड जो आता है irctc e wallet में आ जाता है। तो उस ई वॉलेट को पैसे को हमें bank account पे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, लेकिन लेकिन irctc e wallet योजना के नकदी निकालने और रिफंड की अनुमति नहीं देती है। किसी भी बकाया क्रेडिट का उपयोग केवल irctc के माध्यम से रेलवे टिकट बुकिंग के लिए भुगतान के भुगतान के लिए किया जाना चाहिए। यानी कि irctc इस चीज़ों को अनुमति अभी तक नहीं दे रहा है कि irctc e wallet पैसे को अपने bank account में ट्रांसफ़र करे। तो सिंपल इसे यूज करने के लिए आप लोगों को रेलवे टिकट यानी कि ट्रेन में टिकट बुक करके ही उस पैसे को आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होता है। तो उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। तो बस आज के वीडियो बस इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।